नागलोक, जहाँ चलता है सर्पों का वर्चस्व। आज हम आपको एक ऐसी जगह के बारे में बताने जा रहे हैं जहाँ इतने सांप रहते हैं कि अगर कोई इंसान वहाँ गलती से भी चला जाए तो उसके वापस जिंदा आने की उम्मीद नहीं की जा सकती है। ये दुनिया का एक अकेला स्थान है जहाँ इंसानों का नहीं बल्कि सर्पों का राज चलता है। यहाँ जाने की परमिशन सिर्फ कुछ वैज्ञानिकों को ही मिली है जो हर साल सांपों के अध्ययन के लिए यहाँ जाया करते हैं और वो भी इस द्वीप के किनारे से ही अध्ययन करके वापस लौट जाते हैं। हम बात कर रहे हैं ब्राजील की एक द्वीप की जिसका नाम है इलाहा दा क्यूइमादा। इस आइलैंड को Deadliest Snake Island भी कहा जाता है। साओ पाउलो ब्राजील के राज्य के तट से लगभग 33 किलोमीटर दूर स्थित यह द्वीप लगभग 4,30,000 वर्ग मीटर में है। यह द्वीप समुद्र तल से 206 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। माना जाता है यहाँ एक सांप इस द्वीप के प्रत्येक एक वर्ग मीटर में पाया जाता है। इस आइलैंड पर पाए जाने वाले कई सांप इतने जहरीले हैं कि उनके डसते ही इंसान की मौत हो जाती है। इनमें से एक सांप है गोल्डन लॉन्चहेड पिट वाइपर। यह सांप सिर्फ यहीं पाई जाती है और इसकी जनसंख्या इस आइलैंड पे बहुत ही ज्यादा है। इस सांप की गिनती दुनिया के सबसे 10 जहरीले सांपों में की जाती है। हमारे मेडिकल साइंस में इसके जहर का उपयोग बहुत से बीमारियों के इलाज के लिए भी किया जाता है। इस आइलैंड पर सांपों के अलावा कोई और जीव नहीं बचा है। सारे जीव इन सांपों का आहार बन चुके हैं। अब ये सांप प्रवासी परिंदों को अपना शिकार बनाना शुरू कर दिए हैं। ये पेड़ों के टहनियों पे छुप के बैठ जाते हैं और जैसे ही वहां कोई परिंदा बैठता है तो वो उसे अपना शिकार बना लेते हैं। इस आइलैंड पे एक लाइट हाउस भी मौजूद था जो इस द्वीप की तरफ आते हुए जहाजों को खतरे से आगाह कराता था। इसे मेंटेन करता था इसका एक कर्मचारी। वो अपनी फैमिली के साथ इसी द्वीप पे रहता था। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इस द्वीप पर सांपों की बढ़ती संख्या का पता तब चला जब इस कर्मचारी के घर की खिड़की का कांच एक दिन अचानक टूट गया और हजारों की संख्या में सांप इसके घर में घुस गए। कर्मचारी और उसका परिवार जान बचाकर भागने की कोशिश की, लेकिन वो अपने आप को बचा नहीं पाए और इन सांपों का शिकार हो गए। इस घटना के बाद ब्राजील सरकार ने चेतावनी जारी करते हुए इस आइलैंड पर इंसानों के जाने पर पूरी तरह पाबंदी लगा दी। तो दोस्तों, आशा करते हैं आपको ये रोचक जानकारी अच्छी लगी होगी। आगे कुछ और ऐसी जानकारी पाने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और बेल का आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।